जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। जो भी नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूले। तो दोस्तों, bihar ssc के छात्रों में मन में यही शंका है कि 727 अभ्यर्थियों में से किन्हीं का फिजिकल होगा या नहीं होगा, क्योंकि फिजिकल में जाने के लिए दो तीन चीज़ आपके पास रहना चाहिए। एक तो जो फॉरेस्ट गार्ड या अधिनायक अनुदेशक का जो कटअप गया हुआ है उससे आपको ज़्यादा नंबर लाना पड़ेगा या कटअप के आसपास नंबर लाना पड़ेगा, और साथ ही साथ कि कितने लड़कों ने फिजिकल में यस किया है। तो इसी पे आज वीडियो है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। तो सबसे पहले दोस्तों चर्चा होगी कल जो नोटिस आया है bihar ssc की तरफ से टाइपिंग टेस्ट को लेके। इसमें साफ-साफ लिखा गया है कि 30 तारीख के बाद कभी भी आपका टाइपिंग टेस्ट ले लिया जाएगा, और देख पा रहे होंगे दोस्तों कल का ही तारीख है। इसी तरह आयोग चाहती तो फिजिकल का भी लिस्ट दे सकती थी कल ही, कल ही, जी हाँ दोस्तों। और 30 तारीख के बाद जो है बोलती कि कभी भी आपका फिजिकल ले लिया जाएगा। जैसे कि पिछले बार फिजिकल लिस्ट आया था पहले 31 मार्च को, जो है 31 मार्च को ऑफिशियली तौर पे फॉरेस्ट गार्ड और अधिनायक अनुदेशक और टाइपिस्ट वाले सबका लिस्ट आ गया था, क्योंकि जिनका भी नाम होगा फिजिकल में कम से कम उन्हें पंद्रह दिन, सॉरी पंद्रह दिन तो नहीं, एक सप्ताह पहले कम से कम बताना ज़रूरी है, क्योंकि वो फिजिकल की तैयारी कर सके। जैसे कि इसमें बताया गया है कि 30 तारीख के बाद आपका कभी भी टाइपिंग ले लिया जाएगा, तो आज आयोग जो है लगभग 5 दिन का टाइम ज़रूर दिया इसमें, 30 तारीख के बाद मिनिमम 5 दिन का टाइम तो ज़रूर दिया कि आप टाइपिंग सीख ले, और जो इंस्ट्रक्शन है कि टाइपिंग कैसे लिया जाएगा, किस फॉन्ट पे लिया जाएगा, क्या स्पीड है, ये सब इसी में मेंशन किया है। तो इसी तरह तो फिजिकल के लिए भी दिया जाना चाहिए ना कि कम से कम 5 से 6 दिन या 10 दिन उनको टाइम दे कि वो फिजिकल की तैयारी कर दे। ऐसा नहीं कि परसों फिजिकल हो तो आज लिस्ट निकाले, ऐसा कभी नहीं करती है, कोई भी आयोग नहीं करती है। ऐसा काम करेगी तो आयोग फंसने का ज़्यादा चांस होता है। इसलिए मन में यही शंका हो रहा है क्या ओवर एज का यहाँ पे जो है क्राइटेरिया फुलफिल किया गया है, जैसा कि आयोग के इस नोटिस में आप देखे होंगे, ये जो नोटिस निकला था कि यहाँ जो आप इस लाइन को हम लोग पढ़ते हैं और अच्छे से काउंसलिंग हेतु अभ्यर्थियों की सूची तैयार करने में क्रम में ये, यह तथ्य परिलक्षित हुआ कि आयोग की आवश्यक सूचना ज्ञापक इतना दिनांक जो है 2016, जो कि 2016 वालों के लिए दोबारा रीओपन हुआ था फॉर्म, यही चर्चा की गया, किया गया है इस ज्ञापांक और दिनांक के साथ के आलोक में आवेदन समर्पित करने वाले अभ्यर्थियों के डाटाबेस की तकनीकी त्रुटियों के कारण बिहार राज्य के आरक्षित कोटों के अभ्यर्थी आरक्षण तथा उम्र सीमा में छूट का लाभ प्राप्त करने से वंचित हो गए। देखिए एक्चुअली हुआ क्योंकि जो लड़के लोग भरे हुए थे, जैसे आप ओबीसी से हैं तो आपको जो है तीन साल प्लस, तीन साल प्लस दिया जाता है, और आप एससी एसटी हैं तो आपको 5 साल प्लस एक्स्ट्रा दिया जाता है। तो इस कंडीशन में क्या हुआ था कि सभी लड़के लोग जनरल कैटेगरी से आ गए थे, जिनका कि उनका उम्र सीमा का लाभ नहीं मिल पाया और उनको बाहर कर दिया गया था। कहने का मतलब यही है। यहाँ आप देख पा रहे हैं अधिकतम आयु की गणना किए जाने के कारण आवश्यक सूचना ज्ञापांक दो सौ बयानवे और दिनांक 5/2/2016 के आलोक में अधिकतम आयु सीमा देय छूट का लाभ संबंधित अभ्यर्थियों को प्राप्त नहीं हो सका तथा ऐसे अभ्यर्थी ओवर एज की श्रेणी में शामिल हो गए। परिणाम स्वरूप ऐसे सभी अभ्यर्थी प्रारंभिक परीक्षा में ही सफलता प्राप्त करने में विफल हो गए। यानी आयोग के अनुसार इस लाइन के अनुसार जितने का भी रिजल्ट दिया गया है वो ओवर एज है। भले ही इस महाशय का आप देखे होंगे जो कि वायरल भी हुआ है, इनका एज आप देखे होंगे कि बीस तीन उन्नीस सौ छियानवे है। तो आयोग के अनुसार ये सभी लोग ओवर एज है, क्योंकि आयोग ने ओवर एज करके ये रिजल्ट दिया है। इस, इस अनुसार भी वो फिजिकल नहीं करवा सकती है, क्योंकि फिजिकल अगर होता तो अभी तक में ज़रूर उसका लिस्ट आ जाता, या इसीलिए मुझे लग रहा है कि उनका फिजिकल नहीं होगा और आयोग जो है इस लाइन को ज़्यादा तवज्जो देते हुए उन सभी को फिजिकल से बाहर कर दी, क्योंकि आयोग के अनुसार उन सभी का रिजल्ट दिया गया है जिनको कि ओवर एज के श्रेणी में शामिल हो गए थे। तो दोस्तों आपका क्या कहना है इस लाइन पे, तो अपना विचार कमेंट के माध्यम से ज़रूर रखिएगा। मेरे ख्याल से जो, जो आयोग अपने नोटिस में निकाला था कि मैं ओवर एज करके रिजल्ट दोबारा दे रहा हूँ, इसी पे आप आयोग जो है खड़ा है अपने बातों पे और फिजिकल नहीं लेने के मूड में है। और देखने वाली बात होती कि आयोग लेती है या नहीं लेती है। ऐसा तो बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिनका कि एज क्राइटेरिया फुलफिल करता है, चाहे वो फॉरेस्ट गार्ड से हो, चाहे वो अधिनायक अनुदेशक में हो सकता है। तो दोस्तों कहने का यही मतलब है कि आयोग नहीं चाहती है कि इन सभी लड़के लोग का फिजिकल ले। अगर फिजिकल लेना चाहेगी तो मेरे ख्याल से प्रक्रिया में देरी हो सकती है, क्योंकि फिजिकल इनके बस का काम नहीं है। इसके लिए उसको सीएसबीसी को रिक्वेस्ट करना पड़ेगा, फॉरेस्ट गार्ड डिपार्टमेंट को रिक्वेस्ट करना पड़ेगा कि आप हमारे जितने जो स्टूडेंट हैं, पचास हो, साठ हो या सौ हो, इनका फिजिकल आप लोग कराइए। रिक्वेस्ट पे रिक्वेस्ट भेजा जाएगा और रिमाइंडर पे रिमाइंडर भेजा जाएगा कि इन सभी लड़कों का फिजिकल हो। और आयोग ने साफ कहा था उन्नीस तारीख के नोटिस में कि हम जो रिजल्ट दे रहे हैं वो ओवरेज वाले को दे रहे हैं। भले ही बहुत सारे ऐसे छात्र हैं जिनका कि एज आप देख पा रहे होंगे कि उन्नीस सौ छियानवे, उन्नीस सौ पंचानवे, उन्नीस सौ चौरानवे के आसपास है। तो दोस्तों आपका क्या राय है अपना कमेंट के माध्यम से ज़रूर रखिएगा अपनी बातों को। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।